Shanivar vrat katha. नमस्कार दोस्तों, Anubhav Gyan Ganga चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आइए सुने शनिवार व्रत कथा। सावन में शनिवार व्रत करना बहुत ही शुभदायी माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शनि व्रत को करने से व्यक्ति अपनी कुंडली में पीड़ित शनि ग्रह को मजबूत कर सकता है। कहते हैं जिस व्यक्ति पर शनि जी की कृपा बरसती है उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। शनिदेव व्यक्ति को रंक से राजा बनाने की ताकत रखते हैं और इसे बड़ा बाबा का वार भी कहा जाता है। जो शनिवार सावन में पड़ते हैं उसे बड़ा बाबा के वार के नाम से भी जाना जाता है और इस व्रत को पश्चिम बंगाल में बड़े ही श्रद्धा से किया जाता है। तो आइए सुने Shanidev ji ki katha। एक समय की बात है जब सभी नौ ग्रहों यानी सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु और केतु में विवाद छिड़ गया कि इनमें सबसे बड़ा कौन है। सभी आपस में लड़ पड़े। तभी सारे देवराज इंद्र के पास पहुंचे। इंद्रदेव घबराए और निर्णय करने में अपनी असमर्थता दिखलाई, लेकिन उन्होंने राजा विक्रमादित्य का नाम बताया और कहा, वह इस पृथ्वी पर अति न्याय प्रिय हैं, आपकी मदद वही कर सकते हैं। सभी ग्रह एक साथ राजा विक्रमादित्य के पास पहुंचे और अपनी समस्या रखी। राजा विक्रमादित्य संकट में आ गए, क्योंकि वे जानते थे कि जिस किसी को भी छोटा घोषित किया जाएगा वह क्रोधित हो उठेगा। तब राजा ने एक उपाय बताया। उन्होंने स्वर्ण, रजत, कांस्य, पीतल, सीसा, रांगा, जस्ता, अभ्रक और लोह में से नौ सिंहासन बनवाया। इस सिंहासन को इसी क्रम से रख दिया। फिर उन सबसे निवेदन किया कि आप सभी सिंहासन पर स्थान ग्रहण करें। इनमें से जो अंतिम सिंहासन पर बैठेगा वही सबसे छोटा माना जाएगा। लोहे का सिंहासन सबसे बाद में होने के कारण शनिदेव उसी पर बैठ गए। तभी से वह सबसे छोटे कहलाने लगे। शनिदेव को लगा कि राजा ने जानबूझकर ऐसा चाल चला है। वह गुस्से में राजा से बोले, राजा तू मुझे नहीं जानता। सूर्य एक राशि में एक महीना, चंद्रमा सवा दो महीना दो दिन, मंगल डेढ़ महीना, बृहस्पति तेरह महीने व बुध और शुक्र एक एक महीने विचरण करते हैं, लेकिन मैं ढाई से साढ़े सात साल तक एक ही राशि में रहता हूँ। मैंने बड़े बड़ों का विनाश किया है। जब श्री राम जी की साढ़े साती आई तो उन्हें वनवास हो गया। रावण की घड़ी में तो उसकी लंका को बानरों की सेना ने हरा दिया। अब तो क्या चीज़ है? ऐसा कहते हुए शनिदेव वहाँ से चले गए। बाकी के देवता खुशी खुशी वापस आए। कुछ समय बीतने के बाद राजा की साढ़े साती आई। तब शनि देव बढ़िया बढ़िया घोड़े को लेकर एक सौदागर बनकर वहाँ पहुँचे। राजा को पता लगते ही वह अपने अश्वपाल को अच्छे घोड़े खरीदने की आज्ञा दे दी। उसने कई अच्छे घोड़े खरीदे। उनमें से एक सर्वोत्तम घोड़े राजा को सवारी के लिए दिया गया। राजा के सवार होते ही वह घोड़ा सरपट वन की ओर भागने लगा। भीषण वन में पहुँचते ही वह गायब हो गया। इसके बाद राजा घनघोर जंगल में बिल्कुल अकेला भूखा प्यासा भटकता रहा। तब एक ग्वाले ने उसे पानी पिलाया। राजा प्रसन्न हुए और उसे अपनी अंगूठी दे दी। इसके बाद राजा नगर की ओर चल पड़ा। वहाँ उसने अपना नाम उज्जैन निवासी विका बताया। उस नगर में एक सेठ की दुकान पर उसने कुछ देर आराम किया। भाग्यवश उस दिन सेठ की खूब बिक्री हुई थी, तो सेठ खुश होकर अपने साथ घर ले गए और राजा को खाना खिलाया। वहाँ उसने एक खूंटी पर एक हार टंगा देखा, जिसे खूंटी निगल रही थी। थोड़ी देर में पूरा हार गायब था। सेठ को लगा कि बीका ने ही उसे चुराया है। उसने बीका को कोतवाल के पास पकड़वा दिया। फिर वहाँ के राजा ने भी बीका को चोर समझा। उसके हाथ पैर कटवाकर नगर के बाहर फेंकवा दिया। वहाँ से एक तेली गुजर रहा था, जिसे देख दया आई। उसने बीका को अपनी गाड़ी में बिठाया। उसके बाद उस राजा की शनि दशा समाप्त हुई। वर्षा ऋतु आने पर राजा मल्हार गीत गाने लगा। राजा के राग सुनकर उस नगर की राजकुमारी मनभावनी को उसका गाना इतना पसंद आया, उसने प्रण कर लिया कि उसी राग वाले से विवाह करेगी। राजकुमारी ने अपनी दासी को राग गाने वाले को ढूँढने भेजा। दासी ने पता लगाकर राजकुमारी को बताया कि वह एक चौरंगिया यानी कि अपाहिज है, लेकिन राजकुमारी तब भी उसी से विवाह पर अड़ी रही। अगले दिन वह अनशन पर बैठ गई कि विवाह करेगी तो उसी से करेगी। तो राजा ने अपनी राजकुमारी का विवाह उसी अपंग राजा से करवा दिया। तब एक दिन राजा के स्वप्न में शनिदेव ने कहा, राजन देखा, मुझे छोटा बताकर तुम्हें कितना दुख झेलना पड़ा। राजा ने उनसे क्षमा मांगी, प्रार्थना करते हुए कहा कि हे शनिदेव, ये दुख किसी और को ना दें, शनिदेव मान गए और कहा, मेरी जो कथा और व्रत करेगा उसे मेरी दशा से कोई दुख नहीं झेलना पड़ेगा। व्यक्ति रोज चींटियों को आटा डालेगा, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। ऐसा कहते हुए शनिदेव ने राजा के हाथ पैर वापस कर दिए। आँख खुलने पर राजकुमारी ने देखा तो वह चौंक गई। फिर बीका ने उसे बताया, वह कोई बीका नहीं बल्कि उज्जैन का राजा विक्रमादित्य है। सभी प्रसन्न हुए। सेठ को जब यह बात पता लगी तो वह राजा से क्षमा मांगने लगा। राजा ने कहा, इसमें किसी का कोई दोष नहीं, वह तो शनिदेव का क्रोध था। सेठ ने फिर भी राजा से अपने घर खाने पर जाने का निवेदन किया। सेठ ने कई प्रकार के व्यंजनों से राजा का सत्कार किया। साथ ही सबने देखा, जो खूंटी हार निगल गई थी अब वह उगल रही थी। सेठ ने तहे दिल से राजा का धन्यवाद किया। फिर सेठ ने राजा को अपनी कन्या श्री कंवरी के साथ विवाह करने का निवेदन किया। राजा ने इसे स्वीकार कर अपनी दोनों रानियों मनभावनी और श्री कंवरी को लेकर उज्जैन नगरी चले गए। वहाँ राजा का खूब आदर सत्कार किया गया। सारे नगर में दीपमाला बनाई गई। राजा ने पूरे नगर में घोषणा की कि मैंने शनिदेव को सबसे छोटा बताया था, जबकि वही सर्वोपरि है। सारे अच्छे बुरे कर्म के कारक शनिदेव ही हैं। तब से सारे राज्य में शनिदेव की पूजा और कथा नियमित रूप से होने लगी। माना जाता है कि जो भी शनिवार का व्रत रख शनिदेव की इस कथा को सुनता या पढ़ता है, उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं। जय शनिदेव। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ आपको हर व्रत त्यौहार और हर अलग-अलग धार्मिक कहानियाँ सुनने को मिलेंगी जो आपने नहीं देखा है या हम सावन महापुराण, शिव महापुराण कर रहे हैं, वो भी आप यहाँ सुन सकते हैं, चैनल पर देख लें। और अगली कहानी के लिए हम अगली वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद। जय शनिदेव।